इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है। इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है। इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उपयोग करते हैं तो हम किसी भी दुश्प्रभाव के लिए जिम चाहे आप बहतर महसूस करें तो भी इलाज का पूरा कोर्स खत्म करें। यह आवश्यक है कि डॉक्टर से बात किये बिना इस दवा को अचानक लेना बंदना करें क्योंकि इससे आपके लक्षनों की स्थिती और भी खराब हो सकती है। इस दवा के कुछ सामान्य साइड इ आवश्यक्ता वाली कोई भी गतिविदी न करें। इस दवा से वजन बढ़ सकता है और इसे नियंत्रित करने के लिए आपको नियमित रूप से व्यायाम करना चाहिए और एक संतुलित डाइट लेनी चाहिए। अगर आपके मूड या व्यवहार में कोई असामान्य बदल चाहिए जो आप ले रहे हैं क्योंकि इन में से कई इस दवा को कम प्रभावी बना सकती है या इसके काम करने के तरीके को बदल सकती हैं। अगर आप गर्भवती है, प्रेगनेंसी प्लान कर रही है या स्तनपान करा रही है तो अपने डॉक्टर को बताएं। नियूरोपे यह माना जाता है कि यह डेमेज नसों और मस्तिष्क के माध्यम से यात्रा करने वाले दर्ड के सिगनल को इंटरफेर करके काम करता है। गैबेपिन एंटी टेबलेट के साइड इफेक्ट इस दवा से होने वाले अधिकांच साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने क ज़रूरत नहीं पड़ती है और नियमित रूप से दवा का सेवन करने से साइड इफेक्ट अपने आप समाप्थ हो जाते हैं। अगर साइड इफेक्ट बने रहते हैं या लक्षन बिगरने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। का इस्तेमाल कैसे करें। इस दवा की खुराक और अनुपान की अबधी के लिए अपने डॉक्टर से सलाह लें। इसे साबुत निगल लें। इसे चबाएं, कुछ लें या तोड़ें नहीं। गैबेपिन एंटी टेबलेट को खाने के साथ या बिना खाए लिया जा सकता ह लेकिन इसे रोजाना एक निश्चित समय पर लेना बहतर होता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।